आज हम जानेंगे एलॉय के बारे में। अब फाइनली मैं एलॉय करा ही देता हूँ। सब करा दिया, मिक्सचर करा दिया, होमोजीनियस मिक्सचर करा दिया, हेट्रोजीनियस मिक्सचर करा दिया, कंपाउंड करा दिया, एलिमेंट करा दिया। तो मिक्सचर क्या है? एक होमोजीनियस मिक्सचर है जिसमें दो मेटल एक फिक्स्ड रेशियो में बाइंड होते हैं, ठीक है। दो मेटल हो सकते हैं या दो नॉन मेटल हो सकते हैं, एक फिक्स्ड रेशियो में बाइंड होते हैं जिससे उस मेटल की स्ट्रेंथ बढ़ जाए और कोरिजन ना हो, ठीक है, वो ख़राब ना हो जल्दी, ठीक है। तो एक बार रीड कर लेते हैं क्या दे रखा है। An alloy is a homogeneous mixture. क्या एक एलॉय जो है एक होमोजीनियस मिक्सचर है ऑफ टू और मोर मेटल्स, ठीक है, टू और मोर मेटल्स और one metal and one non metal. एक मेटल भी हो सकता है, एक नॉन मेटल भी हो सकता है, ठीक है, ये हो सकते हैं। उसके बाद the mix, ये लिखा है metals are mixed in a molten state, ठीक है, मोल्टन स्टेट में मिक्स्ड होते हैं, are mixed in a molten state in a fixed ratio. जो ये Alloys होते हैं ना, मेटल्स को मोल्टन स्टेट में मतलब पिघलाते हैं, पहले पिघलाया, ठीक है, बहुत ज़्यादा पिघलाएंगे, फिर कुछ और मिक्स करेंगे मेटल्स के साथ, नॉन मेटल भी कर सकते हैं, मेटल भी कर सकते हैं, तो पिघलाएंगे in a fixed ratio by mass, ठीक है, एक मास के फिक्स्ड रेशियो के साथ। जैसे आप ले लो एग्जाम्पल, आपका स्टेनलेस स्टील होता है, ठीक है, उसमें बहुत सारी चीज़ होती है, तो आयरन तो इम्पॉर्टेंट है हर जगह में, आयरन स्टील इन सब में आयरन तो इम्पॉर्टेंट है। आयरन के साथ क्रोमियम होता है, तो आयरन 90% भी कर सकते हैं या 95 भी कर सकते हैं। क्रोमियम 4% होता है, एक ऑक्सीजन भी लेते हैं 1%, बहुत सारे डाटा अलग अलग आता है, ठीक है। तो फिर टू गेट अलॉय, तो उससे अलॉय मिलता है। उसके बाद क्या कह रखा है, क्यों आयरन एलॉय बनाते हैं? Alloys are made to improve the use of metals, ठीक है, मेटल्स का अच्छे से इस्तेमाल कर सके। जैसे अगर हम लोहे की प्लेट बनाते हैं, ठीक है, तो उसमें जल्दी जंग लग जाता है, ठीक है, पानी अब पा-, बर्तन तो धो गई तो जंग ज़्यादा लग जाता है, इसलिए ब्रास, तांबा, इन सब के हम प्लेट पे पहले खाना खाते थे, अब स्टील की प्लेट में खाते हैं, तो इसलिए खाते हैं कि स्टील जो होता है उसमें जंग कम लगता है, बहुत लेट में जंग लगता है, ठीक है, इसलिए ही करते हैं। अब एक और चीज़ मैं बता दूं कि यहाँ पर कह रखा था ना, एक टू और मोर, एक मेटल तो ज़रूर लगेगा और उसके साथ नॉन मेटल भी हो सकता है। अब एग्जाम्पल ले लो एन ए सी एल का, सोडियम क्लोराइड, ठीक है। तो अब सोडियम क्लोराइड क्या है, एक एलॉय है? नहीं, क्योंकि वो मॉल्टन स्टेट में हम बना नहीं रहे। यहाँ पर लिखा है कि वो मेटल्स are Fixed in a molten state, ठीक है, फिक्स्ड करा जाता है मोल्टन स्टेट में। हम एलॉय को बनाते हैं, नेचुरली मिलता नहीं है, और जो कंपाउंड होता है वो नेचुरली मिलता है, हर बार बता रखा है, ठीक है। जैसे एन ए सी एल हो गया, सारे कंपाउंड दे देता हूँ एन ए सी एल। और एक कंपाउंड में एक और चीज़ होती है, ज़्यादातर कंपाउंड जो होते हैं एक मेटल और एक नॉन मेटल से मिलके बनते हैं, ठीक है, एक मेटल और नॉन मेटल से मिलके बनते हैं। कुछ कुछ कंपाउंड्स जो होते हैं दो मेटल और एक कंपाउंड से मिलके बनते हैं, उसे कहते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो वो थोड़ी हायर स्टडीज़ में इलेवन क्लास में आप पढ़ोगे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर क्लास खत्म होती है एलॉय की। एग्जाम्पल दे दूँ एलॉय का, तो अभी थोड़ी देर पहले ही जो होमोजीनियस मिक्सचर है ना उसमें ही बताया था। होमोजीनियस मिक्सचर में क्या क्या होता है एग्जाम्पल, मैंने ब्रास, ठीक है, ब्रास हो गया, ब्रॉन्ज हो गया, स्टेनलेस स्टील हो गया, स्टील हो गया, ये चार एग्जाम्पल है एलॉय के। तो कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, सारे डाउट क्लियर कराएंगे। So bye bye and have a nice day.